जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। इस वीडियो में हम बात करेंगे फरवरी माह के दो दिन, तीन फरवरी और चार फरवरी के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में क्या ग्रहों में परिवर्तन होगा, कौन सा योग बनेगा और इनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपका करियर, आपका नौकरी, आपका व्यवसाय, आपका प्रेम संबंध, पारिवारिक जीवन, विवाह संबंध और आपका स्वास्थ्य और आपकी शिक्षा, सभी पर इनका इन दो दिनों में क्या क्या प्रभाव होने वाला है, चलिए जान लेते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास ही बने घंटी के बटन को ज़रूर दबाएँ, इससे हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सकेगी। तो चलिए जान लेते हैं ये दो दिन आपके लिए क्या योग है और नक्षत्र क्या है। तीन फरवरी की बात करते हैं, शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है, कृतिका नक्षत्र है जो सुबह तक बनेगा, उसके बाद रोहिणी नक्षत्र बनेगा। इस दिन ब्रह्म और इंद्र नाम के दो योग बनेंगे। सोमवार का ये दिन है, सूर्य मकर राशि में है श्रवण नक्षत्र में और चंद्रमा जो है वो वृषभ राशि में है। चार फरवरी शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि है, रोहिणी नक्षत्र है जो सुबह तक है, उसके बाद मृगशिरा नक्षत्र है। इस दिन वैधृति नाम का योग बनेगा। मंगलवार का ये दिन है, सूर्य मकर राशि में ही है और चंद्रमा वृषभ राशि में है। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे कि ये जो दो दिन है ये आपके लिए किस तरह से खास रह सकते हैं और कैसे ये दो दिन आपके लिए गुजरने वाले हैं। तो ये जो दो दिन है ये आपके लिए काफ़ी खास दिन रहने वाले हैं। एक तो शुक्र का भी राशि परिवर्तन हो चुका है, तीन फरवरी सुबह शुक्र उच्च के हो चुके हैं, जो कि हमारे जो जीवन में है भौतिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति उन्हीं के द्वारा होती है। और जब शुक्र उच्च के होंगे तो आपके जीवन में बहुत से बदलाव देखने को मिलेंगे, आपके व्यापार में, आपके करियर में, आपकी भौतिक सुख सुविधाओं में, आपकी खुशियों में, सभी चीज़ों में बदलाव देखने को मिलेगा। तो ये समय एक तो आपके लिए यात्राओं का युग बनेगा, आप किसी यात्रा पर इस समय जा सकते हैं और ये यात्रा आपकी नौकरी से जुड़ी हो सकती है, व्यवसाय से जुड़ी हो सकती है या पारिवारिक कार्यों से भी जुड़ी हो सकती है, लेकिन यात्राओं का योग आपके लिए बनता हुआ दिख रहा है। आर्थिक निवेश के लिए वक्त बेहद अच्छा है। आपकी इस समय पारिवारिक स्थिति भी अच्छी रहेगी, आप अपने भाई बहनों के साथ अच्छा समय बिता पाएंगे। और नौकरी पेशा लोग हैं तो आप एक बात का ध्यान रखें, अपनी वाणी में मधुरता लाकर रखें, क्योंकि आपकी वाणी किसी को चोट पहुंचा सकती है, तो इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा। इस समय आपको अपने प्रियजनों के साथ वक्त बिताने का मौका मिलेगा, आप उनके साथ वक्त बिताएंगे, आपके दोस्त हों या परिवार के सदस्य हों या रिश्तेदार हों। इस समय आप जो कारोबारी लोग हैं उनके लिए ये सप्ताह अच्छा है, ये दो दिन जो है ये अच्छे हैं। इन दो दिनों में आप कोई ऐसी डील फाइनल करेंगे जो आपको आगे आने वाले समय में लाभ अर्जित कराएगी। और वरिष्ठ अधिकारियों का साथ भी इस समय आपको मिलने वाला है। इस समय वैवाहिक जीवन में आपको काफ़ी कुछ बदलाव देखने को मिलेगा और काफ़ी लाभकारी भी ये दो दिन आपके लिए रहने वाले हैं। जो यानी ऐसा लाभ आपको मिलेगा जो आपने ना सोचा हो, ऐसा लाभ आपको देखने को मिल सकता है। आप अपने कार्य क्षेत्र में एक बैलेंस बनाकर आगे चलेंगे तो आपके जीवन में सफलता के मार्ग खुलते जाएंगे।
प्रेम संबंध में अच्छा है, सुखद एहसास होंगे, प्रेमी के साथ अच्छा समय आप व्यतीत करेंगे और सेहत भी अच्छी दिख रही है। और यात्रा जो होंगी उनसे आपको सफलता मिलेगी और इस समय भावनात्मक तौर पर आप थोड़े बेचैन से रह सकते हैं, जिसकी वजह से सेहत में प्रतिकूल प्रभाव आएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, ज़्यादा भावनाओं में ना बहें और ज़्यादा भावनात्मक होने से आप अपनी खुद की सेहत बिगाड़ सकते हैं। तो ज़्यादा भावुक आप ना रहें तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस समय आप आ, किसी व्यक्ति से बहस होने की उम्मीद बनी हुई है तो अपनी बहस की आदत को आपको काबू में रखना है, किसी भी तरह की बहस में आपको हिस्सा नहीं बनना है। ये समय आप थोड़ा उत्तेजित हो सकते हैं, किसी तरह की बहस में बढ़ सकते हैं, तो उस चीज़ को आपको ज़रूर ध्यान में रखना होगा। बस अपने काम में लगे रहें और अपने इस उद्देश्य को पूरा करेंगे तो अच्छा रहेगा और आपको मानसिक शांति भी इसी से मिलने वाली है। तो समय हालाँकि काफ़ी अनुकूल है, इस समय का फ़ायदा आपको ज़रूर उठाना चाहिए। वैसे भी चंद्रमा की जो स्थिति है वो नौवें भाव में है और नौवें भाव में चंद्रमा आपके भाग्य का साथ दिलाएँगे और शुक्र का भी राशि परिवर्तन हो चुका है, जो शुक्र भी उच्च के हो चुके हैं, तो आपके लिए यहाँ बहुत सी सुख सुविधाओं की प्राप्ति का योग बना हुआ है। तो इस समय आपके लिए अच्छा योग है और इन, इन सभी जो भी आप काम करते हैं, जिस कार्य क्षेत्र से भी आप जुड़े हुए हैं, वहाँ बस आपको लाभ कमाना है, वहाँ बस आपको अपने कार्य क्षेत्र पर ध्यान देना है। भौतिक सुख सुविधाएँ तो खुद ही आपके पास चल कर आएँगी। जहाँ तक आपकी करियर या स्कूल शिक्षा की बात करें तो अगर आप अपने करियर को लेकर दुविधा में हैं, आप समझ नहीं पा रहे हैं कि आपको क्या करना चाहिए, तो आप किसी की सलाह ले सकते हैं। अपने बड़े बुज़ुर्ग में आप किसी की सलाह ले सकते हैं या फिर अपने किसी शिक्षक से सलाह ले सकते हैं। यानी जो आपको लगता है कि ये व्यक्ति अच्छी सलाह दे सकता है, उनसे सलाह ज़रूर लें, इससे आपको मदद मिलेगी। किसी से भी बात करने में संकोच आप ना करें, जो जो आपके भले के लिए है उसमें बिल्कुल संकोच आप ना करें। ध्यान रहे, गलत राह पर ना चलें, गलत डिसीज़न ना लें, गलत जगह जाएँगे तो पछताना होगा। इसीलिए पहले ही आप अच्छे से विचार विमर्श करें, दूसरे लोगों से बात करें और तब सही निर्णय लेकर आगे बढ़ें। इस समय कोई आर्थिक प्रतिस्पर्धा भी हो सकती है आपके मन में, तो उसको ध्यान में रखते हुए आपको सावधानी से आगे बढ़ना होगा। और आप इस समय कोई आपको ऐसी चीज़ें बता सकता है कि कोई आपको ज़्यादा किसी चीज़ के लिए सलाह देगा या गुमराह करने की कोशिश कर सकता है, यानी आपको कोई प्रलोभन दे दे सकता है कि आपको कोई इन्वेस्ट करने के लिए कहे कि नहीं ये चीज़ अच्छी है, यहाँ इन्वेस्ट करना है, तो इन चीज़ों से आपको सावधान रहना है। वहाँ इन्वेस्ट करना है, वहाँ पैसा लगाना है जहाँ आपका दिमाग कहता है कि कि हाँ ये जगह सही है। किसी के बहकावे में आकर आपको नहीं करना है कुछ भी।
आपके पार्टनर, आप प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन की बात करें तो आपके पार्टनर के चुनाव को लेकर माता पिता को अगर आप मनाने में लगे हुए हैं तो आपको अपनी बात से उन्हें प्रसन्न करने में सफलता मिल सकती है और आपके जो माता पिता हैं वो आपकी बात को मान सकते हैं। ज़्यादा दबाव न डालें वरना विरुद्ध हो जाएंगे। आप सरल तरीके से उनको समझाने की कोशिश करेंगे तो वो मानेंगे और आपकी सहमति से आपकी शादी भी हो सकती है। पारिवारिक जीवन की बात करें तो पारिवारिक जीवन इस समय आपका अच्छा दिखाई दे रहा है। जीवन में खुशियां दिखाई दे रही हैं। अपने साथी के साथ अच्छा समय आप व्यतीत करेंगे और सभी भौतिक सुख सुविधाओं की आपको यहाँ प्राप्ति भी होगी, सुख सुविधाओं की आपको कोई कमी नहीं रहेगी। तो ये दो दिन आपके अधिकतर कार्य पूरे होंगे और बस आपको किसी व्यक्ति पर ज़्यादा विश्वास नहीं करना है। इस समय आप जितना धैर्य रखेंगे, जितना संयम रखकर काम करेंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा, आपके निजी जीवन में भी और आपके पारिवारिक जीवन में भी। आपने जो मेहनत की है उस मेहनत से आपके व्यापार में लाभ की स्थितियां बनेंगी और कोई परिवार में मांगलिक कार्यक्रम होने की तैयारी भी शुरू हो सकती है। कोई मांगलिक कार्यक्रम इस समय हो सकता है। सामाजिक जीवन की बात की जाए तो समाज में ये आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ने का योग है और समाज में आपका काफ़ी रुतबा बढ़ सकता है। अगर आप कोई नया कार्य शुरू करना चाहते हैं तो उचित मार्गदर्शन लेना तो आप बिल्कुल ना भूलें। देखिए, कोई इस समय आपके लिए बड़ा अच्छा योग भी बना हुआ है कि कोई रुका हुआ धन अचानक से प्राप्त होने का योग है। रुका हुआ धन का मतलब होता है कि अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया हुआ है या फिर आपका कहीं पैसा फंसा हुआ था या फिर आपकी सैलरी कई महीनों की फंसी हुई थी तो वो आपको पैसा मिल सकता है। तो अचानक से धन प्राप्ति का योग है। ये आपके लिए बड़ा अच्छा समय रहेगा। इसके अलावा दोस्तों 3 फरवरी को महानंदा नवमी व्रत भी है, जो कि बहुत ही शुभ माना जाता है और ये जो व्रत होता है ये सुख समृद्धि, रुपया पैसा, धन की प्राप्ति के लिए कहा जाता है। ये गुप्त नवरात्रि की नवमी तिथि है, यानी गुप्त नवरात्रि 25 दिसंबर से चल रहे थे और ये 3 फरवरी ये गुप्त नवरात्रि की नवमी तिथि है। बहुत ही शुभ दिन है। आप इस दिन कुछ उपाय कर सकते हैं। आप व्रत रखना चाहें तो व्रत रख सकते हैं, क्योंकि ये आपके घर में सुख समृद्धि को बढ़ाता है, गरीबी दूर करता है। तो इस दिन आप महानंदा नवमी व्रत का पूजन करें, मंत्र करें और अपने घर की दरिद्रता का आप नाश कर सकते हैं इस दिन। दान पुण्य का भी इस दिन बहुत विशेष महत्व होता है। असहाय लोगों को, गरीब लोगों को दान करने से आपको सुख समृद्धि के साथ ही विष्णु लोक की प्राप्ति भी होती है। तो ये बहुत अच्छा दिन है। आप इस दिन क्या, क्या करें, इस दिन महालक्ष्मी मंत्र का आपको जप करना चाहिए और रात्रि में पूजा करें। रात्रि में पूजा करने के बाद अगर आपने व्रत किया है तो पारण करना चाहिए।
इस दिन कुंवारी कन्या का पूजन भी किया जाता है, जैसे नवरात्रि में किया जाता है और उनसे आशीर्वाद लिया जाता है। गुप्त नवरात्रि महालक्ष्मी को समर्पित होता है और इस दिन महालक्ष्मी की पूजा यदि आप करेंगे तो आपके घर से दरिद्रता ज़रूर दूर होगी। अगर इन दो दिनों के आपके स्वास्थ्य की बात करें तो देखिए, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी की हम बात कर रहे हैं तो आपको इन दिनों पानी से दूर रहना होगा। अगर आपको तैराकी नहीं आती है, स्विमिंग नहीं आती है तो पानी, गहरे पानी के नज़दीक बिल्कुल ना जाएँ। पानी से दुर्घटना की आशंका बनी हुई है तो ये सावधानी आपके लिए है। सावधानी आप पहले से रखेंगे तो अच्छा होगा, क्योंकि बाद में पछताने से कुछ नहीं होता है। पहले ही खुद को सुरक्षित करके चलें। तैराकी के लिए बिल्कुल ना जाएँ, पूल के पास ना जाएँ, तालाब के पास ना जाएँ, गहरे पानी के पास ना जाएँ। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।